So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले samruddhi mahamarg यानी नागपुर मुंबई एक्सप्रेसवे का इनॉग्रेशन हुआ है by our prime minister of India Narendra Modi. So friend, ऐसे कंडीशन में बहुत से लोग हैं जो कि samruddhi mahamarg पे विजिट भी कर रहे हैं और बहुत से लोग नागपुर टू शिरडी अपनी जर्नी भी प्लान कर रहे हैं। लेकिन फ्रेंड, आज के वीडियो में आपको कुछ मैं ऐसी इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूँ और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिस पे आपको ध्यान जरूर देना है अगर आप samruddhi mahamarg यानी नागपुर मुंबई एक्सप्रेसवे पे ट्रैवल करने का प्लान कर रहे हो तो। अब वो क्या बातें हैं वो इस वीडियो के अंदर आपको मैं कवर करने वाला हूँ और इन डिटेल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर आपको मैं देने वाला हूँ। सो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्ट अमान, बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहला जो पॉइंट है जिस पे आपको ध्यान देना है अगर आप samruddhi mahamarg पे ट्रैवल करने का प्लान कर रहे हो तो वो है प्रॉपर टायर प्रेशर। बहुत से केसेस ऐसे हो रहे हैं कि एक व्हीकल के टायर samruddhi mahamarg पे बर्स्ट हो रहे हैं। ऐसा नहीं होता है कि हर एक व्हीकल का टायर बर्स्ट हो, इसके पीछे कुछ कंडीशंस होती है, उसके बारे में सबसे पहले बात करता हूँ क्या चीज़ आपको फॉलो करना चाहिए जिससे आप ऐसी सिचुएशन से बचे रहे। सो, सबसे पहले जो भी आपकी व्हीकल है किसी भी कैटेगरी की हो सकती है, उसमें एक रिकमेंड टायर प्रेशर आपको दिया जाता है। सो, बहुत से टाइम ऐसा होता है आप रिकमेंड टायर प्रेशर भी रखते हो, उस केस में भी आपके व्हीकल का जो टायर है वो बर्स्ट हो जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा, अगर samruddhi mahamarg पे आप ट्रैवल करने का प्लान कर रहे हो अराउंड 575 किलोमीटर नागपुर टू शिरडी, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप अपने व्हीकल के टायर में नाइट्रोजन फिल कराएं। अब ये केस में ऐसा होता है कि अगर नाइट्रोजन बहुत से ऐसे स्टेशन है, फ्यूल स्टेशन जहां पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, लेकिन बहुत से एरियाज में ऐसा है आपको पे करना पड़ता है। तो उस केस में आपको मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जो भी आपके व्हीकल का रिकमेंड प्रेशर आपको दिया गया है, फॉर एग्जाम्पल 35 PSI दिया गया है, तो आप उससे 2 से 3 पॉइंट यानी 2 से 3 PSI कम फिल कराइए। अब ये ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जब भी आप फैम लॉन्ग हाईवेज पे चलते हो, लाइक samruddhi mahamarg पे चलते हो, वहां पे सीमेंट रोड है, तो टायर्स और रोड के बीच में होता है फ्रिक्शन, उससे होती है हीट जनरेट। अगर व्हीकल के टायर में ज़्यादा हीट जनरेट होती है लॉन्ग जर्नी के चलते हुए, तो उस केस में जो एयर है वो आपके टायर के अंदर एक्सपांड होती है। तो फर्स्ट रिकमेंडेशन, samruddhi mahamarg पे जा रहे हो तो ये आप जरूर फॉलो करें। अगर पॉसिबल होता है तो नाइट्रोजन अपने टायर्स के अंदर डलवा लीजिए। इसके अलावा ट्रैवल करने से पहले और samruddhi mahamarg तक पहुंचने से पहले आपके जो भी व्हीकल के फ्लूइड लेवल्स है उसे भी चेक करना इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोग फ्लूइड लेवल अपने व्हीकल का चेक नहीं करते हैं, डायरेक्टली निकल जाते हैं लॉन्ग जर्नीज पे, और उस कंडीशन में बहुत सी प्रॉब्लम उनकी व्हीकल के अंदर देखने को मिल जाती है। और ऐसे केसेस samruddhi mahamarg पे बहुत से टाइम हुए भी है, आपके सामने भी न्यूज़ेस आई होंगी। तो सबसे पहले तो आपको आपके व्हीकल का बोनट ओपन करना है जर्नी स्टार्ट करने से पहले। Fluid level like engine oil आपको चेक करना है, कूलेंट का लेवल आपको चेक करना है कि प्रॉपर है या नहीं। साथ ही साथ आपका जो विंडशील्ड वॉशर होता है वो भी आपको चेक करना है, और आपके व्हीकल में कहीं भी इंजन ऑयल का लीकेज या फिर कूलेंट का लीकेज तो नहीं है, ये आपको प्रॉपरली चेक करना है।
अगर ऐसी कंडीशन है तो मैं रिकमेंड करूंगा जल्द से जल्द उस चीज़ को सही कराइए और एक बार डायग्नोस ज़रूर कराइए। एक चीज़ रिकमेंड मैं आपको ये करूंगा कि आप जब भी जर्नी स्टार्ट करें अपने साथ एक कूलेंट का पैक ज़रूर रखें, लाइक हाफ लीटर वन लीटर का जो कूलेंट होता है वो अपने साथ रखें, बिकॉज samruddhi mahamarg पे मैंने बहुत से केसेस देखा हूँ जिसमें व्हीकल ओवर हीट भी हो रही है। तो ऐसे कंडीशन कभी आपके साथ होती है तो आपके पास कूलेंट रहेगा तो आप उसे टॉपअप करके ट्रैवल अपना कंप्लीट कर सकते हो। तो ये चीज़ मैं आपको रिकमेंड करूंगा। सो फ्रेंड, इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है avoid over speeding. So friend, अगर स्पीड लिमिट देखा जाए तो samruddhi mahamarg पे आपको maximum speed limit 120 kilometre per hour की दी गई है, लेकिन बहुत से ऐसे मैक्सिमम लोग हैं जो कि 150 200 भी क्रॉस कर रहे हैं। तो सबसे पहली रिकमेंडेशन तो ये है कि आप अपनी जो व्हीकल है वो स्पीड लिमिट में ज़रूर चलाएं। 120 की स्पीड लिमिट दी गई है तो आप ट्राई करें उसके अंदर ही चलाएं या मैक्सिमम 120 तक आप रीच करें। लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा ओवर स्पीडिंग करते हो तो उस कंडीशन में आपकी व्हीकल की स्टेबिलिटी भी खत्म हो सकती है, व्हीकल से आप कंट्रोल भी खो सकते हो और फटल एक्सीडेंट्स भी हो सकते हैं। तो ये चीज़ अवॉइड करने के लिए जो स्पीड लिमिट दी गई है उसके अंडर में या मैक्सिमम उतना ही आप ट्रैवल करें। अभी तो स्टार्टिंग फेज में लोग ओवर स्पीडिंग कर रहे हैं, लेकिन इन फ्यूचर यहाँ पे स्पीड रडार्स भी लगने वाली है। तो अगर स्पीड रडार्स भी अगर नहीं लगती है samruddhi mahamarg पे, उस केस में आपको samruddhi mahamarg पे पुलिस इंटरसेप्टर वैन्स भी देखने को मिलेंगी, जो कि आपका ओवर स्पीडिंग का चालान आपकी स्पीड डिटेक्ट करके ही कर देगा, जो कि 1000 से 2000 के रेंज भी हो सकती है। तो उस टाइम तो आपको आपकी लिमिट जो है वो अंडर 120 रखना होगा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है अवॉइड नाइट ड्राइविंग। सो मैं ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि सोचते हैं कि हम नाइट ड्राइविंग करें तो वो ज़्यादा बेटर है, लेकिन अगर आप samruddhi mahamarg यानी नागपुर मुंबई एक्सप्रेसवे पे नाइट ड्राइविंग करने का प्लान कर रहे हो तो मैं ये चीज़ आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। सबसे पहले तो आपको नाइट ड्राइविंग जो है वो अवॉइड करना है। फ्रेंड, जैसे कि आपको पता ही है कि अभी samruddhi mahamarg जो है उस पर कंस्ट्रक्शन चालू है, मीन्स कंस्ट्रक्शन अभी अंडर प्रोसेस है। तो इस कंडीशन में कई जगह लाइटिंग है, कई जगह नहीं है, तो ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि ऑब्स्टेकल आपको मिल सकते हैं। तो अगर आप नाइट ड्राइविंग करते हो तो उस कंडीशन में आपको विजिबिलिटी जो है वो वैसे ही कम देखने को मिलती है, तो अगर कोई भी ऑब्स्टेकल आता है तो उस कंडीशन में आप व्हीकल को कंट्रोल नहीं कर पाओगे। तो ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको नाइट ड्राइविंग अवॉइड करना है। जितना भी मैक्सिमम पॉसिबल हो सके आप डे ड्राइविंग करिए, जितनी भी अगर दिन में अगर ड्राइव कर सकते हो तो आप करिए, नाइट ड्राइविंग जो है उसे मैक्सिमम आप अवॉइड करिए, बिकॉज विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती है और उस कंडीशन में आपको ड्राइव करते हुए नींद भी आ सकती है। तो ऐसे बहुत से रीज़न हो सकते हैं, बहुत से केसेस हो सकते हैं। तो ये चीज़ को अवॉइड करने के लिए आप मैक्सिमम ट्राई करिए कि आप डे लाइट में अपनी व्हीकल को ट्रैवल करें एट samruddhi mahamarg. इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है डोंट कॉपी अदर्स। अब बहुत से केसेस में ऐसा होता है फ्रेंड, कुछ ड्राइवर्स ऐसे होते हैं जो कि अंडर लिमिट चलते हैं, लाइक जो लिमिट दी गई है उसके अंदर ही चलते हैं। उन्हें पता होता है कि हम ओवर स्पीडिंग नहीं करते हैं और वो पर्सन ऐसे भी नहीं होते हैं ओवर स्पीडिंग करने वाले। लेकिन आपके आसपास आप अगर एक हाईवेज पे चल रहे हो तो आपके साथ और भी गाड़ियाँ ज़रूर चलेंगी। बहुत सी गाड़ियाँ ऐसी होंगी जो कि अराउंड 120 किलोमीटर पर आवर के ऊपर भी चल रही होंगी, या बहुत सी होंगी जो कि 200 भी क्रॉस करी होंगी, जो कि आपके आजू बाजू से निकलेंगी। तो ऐसे कंडीशन में बहुत से लोग कॉपी भी करते हैं। अगर आपके बाजू से कोई व्हीकल गई अराउंड 150 के स्पीड से, तो आपको भी ऐसा लगता है कि मैं क्यों इतना स्लो चल रहा हूँ, मैं भी अपनी ओवर स्पीडिंग करता हूँ, मैं भी उन्हें कॉपी करता हूँ। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आप अगर अपनी लिमिट में चल रहे हो तो वैसे ही आप फॉलो करें। लाइक आप वैसे ही ड्राइवर हो, काफ़ी अच्छे ड्राइवर हो कि आप जो लिमिट आपको दी गई है उसके अंडर में आप चलाते हो, लेकिन कॉपी करने के चक्कर में फटल एक्सीडेंट्स भी हो जाते हैं, लाइक गाड़ी की स्टेबिलिटी भी खत्म हो जाती है, बिकॉज कुछ पर्सन्स होते हैं जिन्हें हाई स्पीड पे चलाने की आदत नहीं होती है। अगर आप दूसरों की कॉपी करते हो, हाई स्पीड में अपनी व्हीकल भी अगर चलाते हो, तो उस कंडीशन में फटल एक्सीडेंट्स हो सकते हैं, आपकी व्हीकल क्रैश हो सकती है और आप अपनी व्हीकल से स्टेबिलिटी भी खो सकते हो। तो ये चीज़ अवॉइड करो, किसी को भी कॉपी मत करो। स्पीड लिमिट 120 है, आप उसके अंडर चल रहे हो, 120 चल रहे हो, ठीक है, आपको किसी से लेना देना नहीं है। वो भले ही 200 की स्पीड से जाए, 150 की स्पीड से जाए, आपको उनसे कुछ लेना देना नहीं है। आप अपनी स्पीड लिमिट मेंटेन करें। सो फ्रेंड, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो है, अगर आप samruddhi mahamarg यानी नागपुर मुंबई एक्सप्रेसवे पे अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो अपने साथ कुछ ना कुछ स्नैक्स जरूर रखें। फ्रेंड, अगर मैं बता दूं कि अगर आप नागपुर टू शिरडी अभी जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं मैक्सिमम डिस्टेंस, अगर आप वो ट्रैवल करते हो तो मैं अब आपको बता दूं कि इस जर्नी के दौरान आपको कोई भी फूड कोर्ट या फिर रेस्टोरेंट या फिर कोई स्नैक कॉर्नर नहीं देखने को मिलेगा। अगर आपको इन केस आपकी जर्नी के अंदर कोई स्नैक की ज़रूरत पड़ती है, अगर भूख लगती है, तो आपको कहीं भी फूड कोर्ट, रेस्टोरेंट या स्नैक कॉर्नर नहीं देखने को मिलेगा। तो इसलिए जब भी आप जर्नी आपकी स्टार्ट कर रहे हो तो आप अपने साथ कुछ लाइट स्नैक्स ज़रूर रखें, साथ साथ एक ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटी भी ज़रूर रखें। अगर इन केस आपको भूख लगती है तो आप स्नैक्स जो है वो इंटेक कर सकते हो और साथ ही साथ आप अपने साथ पानी भी ज़रूर रखें। तो ये चीज़ आपको जर्नी स्टार्ट करने से पहले ज़रूर करना है, अदरवाइज आप वैसे ही निकल जाते हो तो आपको कहीं भी रेस्टोरेंट या फूड कोर्ट्स नहीं मिलने वाले हैं, कहीं भी आप रुक के खाना पीना नहीं कर सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड, अगर आप लॉन्गेस्ट जर्नी कर रहे हो, लाइक अभी जो रिसेंट लोग जा रहे हैं वो है Nagpur to Shirdi, it is around 575 kilometres. अगर आप इतनी लंबी जर्नी कर रहे हो तो सर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 100 किलोमीटर या 150 किलोमीटर पे एक रेस्ट जरूर ले, जो कि अराउंड 10 से 15 मिनट का हो। ऐसे में आप भी काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हो, थोड़ा आप गाड़ी से बाहर निकले, 10 से 15 मिनट का आप रिलैक्स दे, 100-150 किलोमीटर्स पे आपके व्हीकल को भी थोड़ा रेस्ट हो जाएगा। तो उस कंडीशन में आपको जर्नी में कोई भी इशू नहीं आएगा। सो फ्रेंड, यही कुछ पॉइंट्स है जिस पे आपको ध्यान देना है और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अगर आप samruddhi mahamarg यानी नागपुर मुंबई एक्सप्रेसवे पे अगर ट्रैवल करते हो तो ये सब बातों का आपको खास ख्याल रखना है। सो फ्रेंड, आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन डिटेल में समझ भी गया होगा जो चीज़ मैं आपको इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ। अगर आपकी कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या कोई भी अदर, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।